نون سبعة سبعة.
Assalamualaikum Dosto, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप तो हम लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में हम सऊदी अरब की कुछ बड़ी और इम्पोर्टेंट जो अपडेट आ रही है वो आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं। सबसे पहली खबर आप लोगों के साथ शेयर कर दे सके आप सामने स्क्रीन पर वीडियो क्लिप या इमेज के जरिए से देख सकते हैं कि रियाद ट्रैफिक पुलिस ने ट्रैफिक के खिलाफ वर्जियाँ करने पर कई लोगों को जुर्माने किए हैं, कानूनी कार्रवाई की है। अपडेट के मुताबिक बताया यह गया है कि किसी के गाड़ी की नंबर प्लेट सही न होने पर उनको जुर्माना किया गया, फ़ाइन लगाया गया, जबकि किसी की गाड़ी की लाइट सही नहीं थी या फिर और भी जो ट्रैफिक के रूल्स रेगुलेशंस हैं उसकी पाबंदी न करने पर लोगों को जो है वो जुर्माने का सामना करना पड़ा है। जबकि यहाँ पर एक दो बंदे ऐसे भी गिरफ्तार किए गए हैं जो अपनी गाड़ियों से ड्रग्स की स्मगलिंग कर रहे थे, यानी नशीली दवाइयों की स्मगलिंग करते हुए पकड़े गए हैं। इसके साथ अगली अपडेट ये है कि सऊदी जवाजात की तरफ से एक ख़बर आ रही है, एक अपडेट जारी की गई है जिसमें एक वार्निंग दी गई है कि अगर आप सऊदी अरब के अंदर रहते हैं तो ऐसे लोगों का बिल्कुल भी सपोर्ट ना करें जो लोग सरहद पार करके इलीगल तरीके से सऊदी अरब के अंदर एंटर करते हैं। अगर आप इन लोगों का सपोर्ट करते हैं, किसी तरह की कोई भी मदद करते हुए पकड़े जाते हैं तो इस पर आपको 15 साल कैद और 10 लाख रियाल का जुर्माना किया जाएगा। तो जो लोग भी saudi Arabia के अंदर अजनबी हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि आप ऐसे किसी भी बंदे का बिल्कुल भी सपोर्ट ना करें जो इलीगल तरीके से सरहद पार करके saudi Arabia आया हुआ है। जबकि यहाँ पर यह भी कहा गया है कि जो लोग इकामा कानून लेबर लॉ के खिलाफ फर्जी करते हैं, यानी जिनका हरूफ लगा हुआ है, इकामा ख़त्म है, ऐसे लोगों का भी आप बिल्कुल भी सपोर्ट ना करें। ऐसे लोगों का सपोर्ट करने पर भी आपको कानूनी कार्रवाई का सामना करना पड़ सकता है। तो ये एक दो अपडेट थी जो कि इम्पोर्टेंट थी, शेयर कर दी गई। इससे अलावा भी कई और ख़बरें हैं जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। अगली अपडेट ये है कि इंडिया से जो लोग अब saudi Arabia आएंगे उनके लिए जो पीसीसी की शर्त है वो ख़त्म कर दी गई है, यानी पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट की जो ज़रूरत पड़ती थी, जिसको कुछ टाइम पहले अनिवार्य किया गया था, वो अब ख़त्म कर दिया गया है। बताया ये गया है कि इंडिया और सऊदी अरब का जो रिलेशनशिप है, जो संबंध है, वो काफ़ी ज़्यादा मजबूत होने की वजह से इस शर्त को जो है ख़त्म कर दिया गया है। अब जो लोग इंडियन saudi Arabia आएंगे उनको पीसीसी नहीं करवाना होगा, बिना पीसीसी के ही वो saudi Arabia का सफ़र कर सकते हैं। तो यह एक अच्छी खबर है तमाम इंडियन लोगों के लिए।
इसके साथ ही एक खबर आप लोगों के साथ शेयर कर दें जिसको सुनकर आप काफ़ी ज़्यादा हैरान रह जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, एक औरत जिसने एक ही वक्त में चार मर्दों से शादी की और उसने एक एक दिन चारों के लिए जो है वो फिक्स कर दिया, यानी एक दिन एक रात उसके साथ रहेगी, एक दिन एक रात उसके साथ रहेगी, इस तरीके से वो चारों मर्दों के साथ जो है वो रहने वाली है। अब आप सुनकर इस खबर को काफ़ी ज़्यादा हैरान रह गए होंगे कि एक औरत जिसने चार शादी की और चारों के साथ जो है वो एक एक दिन रहने वाली है। हालांकि इस्लाम में ये चीज़ें हैं कि अगर कोई मर्द है वो तीन से चार शादियां कर सकता है और तीन से चार बीवी को वो एक साथ रख भी सकता है, लेकिन ज़रूरी है कि वो चारों की जो ख्वाहिशात हैं या फिर चारों का जो खर्च है वो पूरा कर रहा हो, उनकी ज़रूरतों को पूरा कर रहा हो तो वो रख सकता है। लेकिन इस्लाम में मैंने जहाँ तक मैंने पढ़ा है, जहाँ तक मैंने सुना है, बयान सुना है या फिर जितनी भी तकरीरें सुनी हैं, कहीं पर मैंने ये नहीं सुना कि एक औरत जो है वो एक साथ चार चार मर्दों के साथ रह सकती है, उनसे निकाह कर सकती है, ऐसा मैंने नहीं सुना है। तो अगर आपको इस बारे में कोई जानकारी या कोई इल्म है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। दोस्तों ये थी आज की सऊदी अरब की चार बड़ी खबरें जो आप लोगों के साथ शेयर कर दी गई। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो, ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो। अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाएं। जो दोस्त तो वीडियो को लाइक करते हैं उन तमाम दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। जो नहीं करते हैं उनसे रिक्वेस्ट है, लाइक करने में आपका कुछ नहीं जाता है, मुझे हौसला मिलता है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमारा हौसला ज़रूर अफजाई किया करें। और जो दोस्त चैनल पर नए हैं उनसे भी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आजकल आप लोग वीडियो देखते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं, तो प्लीज़ जो दोस्त नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो देखने का दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक रखिए अपना ख्याल। ओके, खुदा।